नमस्कार, मैं हूं सपना दानू। खतरों के खिलाड़ी के नए सीजन का फैन को बड़े ही बेसब्री से इंतजार रहता है। आने वाला सीजन पहले से बड़ा और बेहतर होने जा रहा है। एक्शन से भरपूर सीजन बारह जल्द ही शुरू होने वाला है। Rohit Shetty और कंटेस्टेंट्स इस महीने शूट के लिए केप टाउन जाएंगे। सीजन को और एक्साइटिंग बनाने के लिए सभी कंटेस्टेंट्स काफी धमाल मचाने वाले हैं। सीजन बारह में कौन-कौन कंटेस्टेंट्स नजर आने वाले हैं, इसे लेकर अभी से चर्चाएं शुरू हो गई हैं। शो के लिए कई कंटेस्टेंट्स का नाम कंफर्म हो चुका है। इस बार शो में ये रिश्ता क्या कहलाता है फेम Shivangi joshi भी नजर आने वाली है। शो के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा, खतरों के खिलाड़ी मेरा पहला रियलिटी शो होने जा रहा है और मैं इसके लिए बेहद उत्साहित हूँ। यह शो मेरे डर को दूर करने और मेरी क्षमताओं को परखने का एक अच्छा मंच होगा। मैं Rohit Shetty सर से मिलने का इंतजार कर रही हूँ। मुझे यकीन है कि वो मेरे लिए काफ़ी प्रेरणा लेकर आएंगे। Shivangi joshi के अलावा बिग बॉस चौदह की विनर रुबीना दिलाइक पहले से ही कंफर्म कंटेस्टेंट्स बन चुकी हैं। दिलचस्प बात यह है कि रुबीना के पति अभिनव शुक्ला खतरों के खिलाड़ी ग्यारह का हिस्सा थे। शो के बारे में बात करते हुए रुबीना ने कहा, मैंने जीवन में कई बाधाओं को झेला है जिसने मुझे मजबूत बनाया है और मैं खतरों के खिलाड़ी में आने के लिए बहुत प्रेरित और उत्साहित हूँ। मुझे विश्वास है कि Rohit Shetty सर के मार्गदर्शन के साथ मैं जितना जितना मैंने अपने लिए निर्धारित किया है उससे अधिक हासिल करने में सक्षम हूँ। मेरे सभी फैंस को बहुत प्यार और मैं चाहती हूँ कि वो इस नए प्रयास में मेरा समर्थन करें। इन दोनों के अलावा शो में कसौटी जिंदगी की फेम erica Fernandez भी नजर आ सकती है। बिग बॉस पंद्रह के कंटेस्टेंट निशांत भट्ट का नाम भी शो के लिए कंफर्म हो गया है। कंटेस्टेंट्स की लिस्ट में शामिल होने वाले कुछ और नामों में aneri vajani, kanika manna, मुनव्वर फारूकी, फैसल शेख, कुमकुम भाग्य फेम श्रीति झा, चेतना पांडे, jannat zubair और प्रतीक सहजपाल जैसे स्टार्स के नाम शामिल हैं। वैसे आप खतरों के खिलाड़ी सीजन बारह में किस कंटेस्टेंट्स को लेकर सबसे ज्यादा एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।